हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं Divorce के केस को लेकर के। अब देखिए, जैसे आप सभी जानते हैं कि Divorce के केस में हम कई सारे ग्राउंड्स यूज कर सकते हैं, डिसर्शन का, क्रूएल्टी का, एडल्ट्री का। अब देखिए दोस्तों, यहां पर ना आपको खुले दिमाग से सोचना है। हम क्या करते हैं कि अगर हम किसी को कहते हैं कि भाई ये ग्राउंड नहीं चलेंगे, या कोई भी किसी को कहता है कि भाई ये ग्राउंड नहीं चलेंगे, तो वो बहसबाजी करने लगता है सामने से कि नहीं क्यों नहीं चलेंगे, वो बात करती है, वो ऐसा करती है, मेरे साथ क्रूएल्टी कर रखी है, ऐसा हो रखा, वैसा हो रखा। देखिए मेन बात क्या है कि जो आदमी कोर्ट के अंदर खड़ा होकर काम कर रहा है उसको प्रैक्टिकली पता है कि कोर्ट ने किन चीज़ों को एडमिट करना है और किन चीज़ों को एडमिट नहीं करना है। अगर आप ही बताएंगे कि कैसे केस लड़ना है तो फिर वकील की जरूरत ही क्या है। तो वकील को आदमी इसीलिए करता है कि भाई जो वकील है उसको ये पता है, वो कोर्ट से परिचित है, कोर्ट किस प्रकार से काम करती है वो उसको पता है, और वो जो कुछ भी करेगा वो उसके अकॉर्डिंग करेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ बहुत सारे लोग होते हैं जो गलती कर बैठते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरा खुद का एक मामला चल रहा था, उसमें जब मैंने क्लाइंट को बताया कि भाई ये एडल्ट्री वाली पिटीशन नहीं लगेगी, इस समय पे ये मेंटेनेबल नहीं है, मैंने उन्हें कम से कम आधा घंटा समझाया कि भाई ये पिटीशन आप मत लगाओ, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जबरदस्ती वो पिटीशन लगवाई कि नहीं सर आप लगा दो। बहुत रिक्वेस्ट करी, बहुत पीछे लगे, आखिरकार मुझे वो पिटीशन लगानी वहां पड़ गई। और हुआ क्या, जो मैंने कहा था कि जज साहब ने सीधा सीधा कह दिया कि भाई ये तो यहाँ पे मेंटेनेबल ही नहीं है, इस स्टेज पे आप कैसे लगा रहे हो। तो दोस्तों ये चीजें आपको भी समझनी पड़ेंगी, क्या चीज चल सकती है कोर्ट में, क्या चीज नहीं चल सकती है। अगर क्योंकि दोस्तों देखिए लॉ क्या है, बुक्स में क्या लिखा हुआ है, या फिर गूगल पे आप क्या ढूंढ रहे हो, कोर्ट में प्रैक्टिकली कैसे काम होता है वो उससे बिल्कुल अलग है। तो अगर आप प्रैक्टिकल चीजों पे नहीं चलोगे तो मार खाओगे। तो इसलिए ये जरूरी है कि Judgement जानने के साथ, कानून जानने के साथ आपको प्रैक्टिकल अप्रोच भी कोर्ट का पता होना चाहिए कि कोर्ट कैसे काम करती है। और और यदि आप किसी पे ट्रस्ट कर रहे हो और वो बंदा आपको समझा रहा है तो कम से कम उसको फॉलो कीजिए। तो दोस्तों ये जो मैं आज मामला बताने वाला हूं, यहां पर पति ने सेम Divorce का केस फाइल किया था क्रूएल्टी और एडल्ट्री के बेस पे। किस प्रकार से इस पे निर्णय हुआ बहुत सीखने को आपको मिलेगा, क्योंकि आप लोगों के केस में भी यही होता है, पत्नी एडल्ट्री में है तो कई बार कुछ प्रूफ आपके पास होते हैं, कई बार कॉल डिटेल्स होती हैं, कॉल रिकॉर्डिंग्स होते हैं, कैसे काम चलता है, किस तरह से कोर्ट इन चीजों पे निर्णय करती है, आज की इस वीडियो में खुलकर मैं आपको बताने वाला हूं। बहुत अच्छी जानकारी आपको इस वीडियो से मिलेगी। आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा और इस नए चैनल को Support करने के लिए इसको भी Subscribe जरूर कर दें और निरंतर इन वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसके लिए नोटिफिकेशन बेल पे भी क्लिक कर दें। चलिए दोस्तों, अब इस पूरे मामले के फैक्ट्स पहले मैं आपको समझाता हूं। 2006 में दोनों पक्षकारों की शादी हुई, 2007 में एक बच्चे का जन्म हुआ। दोनों ही पक्षकारों के बीच में स्टार्टिंग से ही संबंध सही नहीं रहे और जो हस्बैंड था उसने अपनी तरफ से दो बार Divorce की पिटीशन भी फाइल कर दी और जो वाइफ थी उसने भी अपनी तरफ से एक पिटीशन फाइल कर दी थी। उसने पिटीशन फाइल करी थी अपने ऑर्नामेंट्स के लिए और कुछ पैसों की रिकवरी के लिए। पर बीच में कुछ लोग आए, उन्होंने दोनों पक्षकारों को समझाया और दोनों पक्षकारों ने बात को समझ करके अपने अपने केसेस को विड्रॉ कर लिया और कोशिश करी कि आगे फिर से सही तरीके से जीवन शुरू करते हैं, एक नया स्टार्टअप करते हैं।
और ये सोचते हुए मार्च 2012 से दोनों लोग साथ में रहने। अब दोस्तों आप में से कई लोगों का प्रश्न आता है कि सर अगर मैं समझौता करके उसको वापस ले आता हूं तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? होगी, चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। सेम इस मामले में भी हुआ, दोनों जब साथ में रहने लगे कुछ समय के बाद उसने एफआईआर दर्ज करवा दी सेक्शन 34 और सेक्शन 498A में पति और उसके घर वालों के विरुद्ध। अब पति बेचारा फंस गया। अब 2013 में उसने फिर से Divorce की पिटीशन फाइल करी। अब अगर पहले वाली ही चल रही होती तो अब तक तो Divorce होने वाला होता या हो गया होता, लेकिन अब 2013 में फिर से Divorce की पिटीशन उसने फाइल करी। पत्नी ने भी 2013 में फिर से वही केस कर दिया, ऑर्नामेंट्स वाला और पैसे वाला। इसके बाद जो पति था उसने 2014 में चाइल्ड कस्टडी का केस कर दिया। अब यहां पर हस्बैंड के दोनों केस डिसमिस कर दिए गए, Divorce वाला केस भी डिसमिस कर दिया गया, चाइल्ड कस्टडी वाला केस भी डिसमिस कर दिया गया, और जो वाइफ का केस था वो पार्टली अलाउड कर दिया गया। अब इन तीनों ऑर्डर के खिलाफ जो हस्बैंड था वो हाई कोर्ट में आया। अब हाई कोर्ट में सारी चीजों को रखा गया कि भाई वाइफ ने कैसे कैसे क्रूएल्टी की है, सारी जो घटनाएं थी वो बताई गई। साथ ही बताया गया कि भाई ये एडल्ट्री में भी है, रिस्पोंडेंट नंबर 2 उसको बनाया गया था कि इसके साथ ये बातचीत करती है, उसकी कॉल डिटेल्स की सीडी लगाई गई थी कि देखिए और टाइमिंग्स पर जो है ये बात करती है और बहुत ज्यादा एक एक दिन में कई कई बार बात करती है। दोस्तों वो इसको साबित करना चाह रहा था एडल्ट्री। उसने देखिए ग्राउंड क्या बनाया था, क्रूएल्टी और एडल्ट्री, लेकिन कोर्ट ने आपस में बात करने को केवल क्रूएल्टी माना, एडल्ट्री नहीं। और यहां पे जो Divorce दिया गया वो क्रूएल्टी के आधार पे दिया गया, ना कि एडल्ट्री के आधार पे। तो दोस्तों Judgement क्या है, उसकी एक्सप्लेनेशन क्या है, वो आपको तभी पता चलेगा जब आप पूरा Judgement पढ़ लेते हो। अगर दोस्तों कंक्लूजन पढ़ के आपको बता दिया जाए तो वो अर्थ का अनर्थ बन जाता है, इसलिए Judgement को समझना जरूरी है। जो ऑर्नामेंट्स वाला केस था वाइफ का, उस पर तो वही ऑर्डर रखा जो कि लोअर कोर्ट ने रखा था हस्बैंड के अगेंस्ट। जो कॉल डिटेल थी उसकी रिस्पोंडेंट नंबर 2 के साथ पत्नी की, उसको पति पर क्रूएल्टी माना गया और उस क्रूएल्टी के बेस पे Divorce की डिक्री ग्रांट की गई, मैरिज को डिसॉल्व किया गया। यानी बहुत सिंपल सी बात, यहां पर पति ने एडल्ट्री को ग्राउंड बनाया, लेकिन कोर्ट ने एडल्ट्री को ग्राउंड नहीं माना, कोर्ट ने एडल्ट्री के बेस पर Divorce नहीं दिया, कोर्ट ने क्रूएल्टी के बेस पर Divorce दिया। तो दोस्तों इस प्रकार से बहुत सारे जजमेंट्स होते हैं और जजमेंट्स को समझ करके अगर आप काम करते हैं तो आपको फायदा मिलेगा। बिना सोचे समझे अपने मामलों में यूज कर लोगे तो नुकसान हो जाएगा। इसलिए मैंने इतना जोर दे करके आपको समझाया कि Judgement में एक्चुअल में कहा क्या गया है। और ऐसा दोस्तों किसी भी Judgement में हो सकता है कि जस्ट आप कंक्लूजन पढ़ लें, ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। जब भी किसी Judgement को रीड करते हैं शुरू से लेकर आखिर तक रीड करिएगा, समझिए पहले उस Judgement में क्या हुआ और उसके बाद ही उसको अपने मामले में यूज करना चाहिए, वरना कई बार आपको नुकसान भी हो सकता है। और दोस्तों आप लोगों की हेल्प के लिए Judgement का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.